हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी cookies की रेसिपी, जिसको आज हम बिना ओवन के बनाने वाले हैं। तो अगर आप ओवन में बनाना चाहते हैं तो उसकी टाइमिंग और टेम्परेचर दोनों ही मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगी। इस टेस्टी सी cookies को हम nankhatai कहते हैं और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। आज हम इस nankhatai को अपने घर में रखी हुई चीज़ों से ही बनाने वाले हैं और जैसे मार्केट में nankhatai मिलती है बिल्कुल उसी तरीके से ये घर में इजीली बन जाती है और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल मार्केट की तरह लग रही है। ये सुपर टेस्टी nankhatai को बनाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करें ताकि जब भी मैं नई वीडियोस अपलोड करूंगी आपको पता चल जाएगा और फिर वहां से आप डायरेक्टली वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं nankhatai को। सबसे पहले मैंने एक तिहाई घी लिया है। आप यहाँ पर घी की जगह पर Butter भी ले सकते हैं। घी आपने थोड़ा सा जमे हुए फॉर्म में ही लेना है, मेल्टेड फॉर्म में नहीं लेना है। तो अगर घी आपका मेल्टेड फॉर्म में है तो उसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दीजिए, तब वो थोड़े से जमे हुए फॉर्म में आ जाएगा। तो टोटल मैंने चार चम्मच यहाँ पर घी लिया है। घी को बाउल में डालने के बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे दो तिहाई कप शुगर पाउडर, या जिसे हम चीनी का बुरादा भी बोलते हैं। तो जो हमारे घर में नॉर्मल चीनी होती है उसे ही मैंने अच्छे से पीस लिया था और उसे यहाँ पर यूज़ करा है मैंने। शुगर पाउडर को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन जो मेज़रमेंट मैंने आपको बताया है वो बिल्कुल परफेक्ट है। अब शुगर और घी को अच्छे से मिक्स करेंगे और हम इसे लगातार मिक्स करते रहेंगे ताकि ये बिल्कुल फ्लफ़ी सा हो जाए। तो मैं यहाँ पर इसको चम्मच की हेल्प से मिक्स कर रही हूँ। आप चाहें तो अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक बीटर है तो उससे भी कर सकते हैं, उससे आपको तीन से चार मिनट लगेंगे और हाथ से करने में आपको सात से आठ मिनट लग जाएंगे। आप देख सकते हैं धीरे-धीरे इसकी क्वांटिटी बढ़ने लगी है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। ये वाला स्टेप बहुत ज़रूरी है। अगर आपने ये स्टेप अच्छे से किया होगा तो आपकी nankhatai बिल्कुल परफेक्ट बनेंगी जैसे मार्केट में मिलती हैं। अब मैंने यहाँ पर एक बड़ी सी छन्नी ले ली है। उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड करूँगी एक कप गेहूं का आटा। आप चाहें तो इसे मैदे से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा हेल्दी रख रही हूँ, इसलिए मैंने आज इसे गेहूं के आटे से बनाया है क्योंकि ये सबके घर में इजीली मिल भी जाता है। उसके बाद मैंने इसमें डाला है आधा कप बेसन और साथ ही तीन से चार चम्मच मैं यहाँ पर सूजी ऐड करने वाली हूँ, जिसे हम रवा भी कहते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से छान लेंगे, जिससे इसमें जो भी गुठलियाँ होंगी वो ऊपर छन्नी में आ जाएंगी और बिल्कुल लम्स फ्री हमारा बैटर बनके रेडी होगा।
तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसको छान लिया है और जो भी छोटे मोटे दाने थे उसको मैंने साइड कर लिया है। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर एक छोटा चम्मच Baking powder भी डाला है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो भी सारी चीज़ें हमने यहाँ पर यूज़ करी हैं वो एक दूसरे से अच्छे से मिक्स हो जाएँ। अच्छा, अब मैं यहाँ पर ऐड करने वाली हूँ थोड़ा सा येलो फूड कलर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप ज़रूर ऐड कर लीजिएगा। अब फूड कलर को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आप उसमें येलो कलर लाना चाहते हैं लेकिन फूड कलर का यूज़ करे बिना, तो आप क्या करिए, दो चम्मच गुनगुने दूध में केसर के धागे को डाल लीजिए। थोड़ी देर में केसर के धागे से जो येलो कलर आएगा वो दूध में मिक्स हो जाएगा। तो जैसे मैं यहाँ पर दूध का यूज़ कर रही हूँ तो आप उस टाइम पे यहाँ पर केसर वाले दूध का यूज़ कर सकते हैं। ये दूध आपने ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा बहुत ही। आपने इसको रोटी के आटे की तरह नहीं गूंथना है, बस दो चम्मच आप दूध डालिए और फिर ये अच्छे से बाइंड हो जाए, बस इतना ही आपने करना है। और बहुत ही हल्के हाथों से आपने इस प्रोसेस को करना है। तो अगर आपका दूध दो चम्मच से ज़्यादा लग रहा है, इसका मतलब कि आपके मेजरमेंट में थोड़ी बहुत गड़बड़ी है। आप तब भी घी ऐड कर लीजिएगा, लेकिन दो चम्मच से ज़्यादा दूध आपने ऐड नहीं करना है। तो ये देखिए मैंने डो को बाइंड कर लिया है। अब इसे आधे घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देंगे ताकि ये थोड़ा सा हार्ड और सेट भी हो जाए। अब यहाँ पर मैं एक प्लेट ले रही हूँ जिसके ऊपर मैं बिस्किट्स को बनाने वाली हूँ। इसको मैंने घी से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। उसके बाद मैं Butter पेपर लूँगी और इसको भी अच्छे से घी से ग्रीस कर लूँगी। अगर आपके पास Butter पेपर ना हो और उसकी जगह पे आप क्या यूज़ कर सकते हैं, आपको ये जानना है या आपको कोई और चीज़ जाननी हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो आधे घंटे बाद मैंने इसको निकाल लिया है फ्रिज से और ये थोड़ा सा सेट भी हो चुका है। अब आपको एक ऐसी चम्मच ले लेनी है। ऐसी चम्मचें आपको इजीली किसी भी कंटेनर में मिल जाती है और अगर आपके पास ये ना हो तो जो नॉर्मल हमारे घर में स्टील की चम्मच होती है उससे भी आप मेजरमेंट कर सकते हैं। ऐसे किसी भी स्पून से मेजरमेंट करने से हमारे सारे बिस्किट एक साइज़ के बनेंगे और वो फिर इवनली बेक भी होंगे। नहीं तो क्या होगा, कोई छोटे बन जाएंगे, कोई बड़े बन जाएंगे और छोटे वाले तो जल्दी से पक जाएंगे लेकिन बड़े वालों को टाइम लगेगा। इसलिए आप ऐसे स्पून की हेल्प लें और पहले से ही ऐसी बॉल्स बना के आप रेडी कर लें। तो बिस्किट्स को शेप देने से पहले हम यहाँ पर एक कढ़ाई लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर कढ़ाई की जगह पर प्रेशर कुकर भी ले सकते हैं। फिर आपने एक ऐसा स्टैंड लेना है। अगर आपके पास ऐसा स्टैंड ना हो तो घर में कोई कटोरी होगी, उसे आप नीचे से रख लीजिएगा। अब हमने इसका ढक्कन लगा के इसको 10 मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए छोड़ देना है और हम इसे हाई फ्लेम पे ही प्री हीट करने के लिए छोड़ेंगे। तो जब तक ये गर्म हो रहा है हम nankhatai को शेप दे देते हैं। तो आपने एक ऐसे पोर्शन उठाना है, हाथों के बीच में आपने इसको ऐसे राउंड राउंड घुमाना है। बेसिकली हम इसकी एक बॉल बना के रेडी करेंगे।
तो जब आप देख सकते हैं बढ़िया तरीके से इसकी बॉल बन जाती है। अगर आपको इसमें क्रैक्स दिख रहे हैं तो आप इसे थोड़ा सा मसल सकते हैं। तो मैंने जिस प्लेट के ऊपर Butter पेपर के साथ ग्रीस किया था उसके ऊपर हम कुकीज़ को रखेंगे और थोड़े से मैंने उसके ऊपर पिस्ता के साथ गार्निशिंग भी की थी। आपने इनको थोड़ी सी दूरी पे ही रखना है क्योंकि अभी जब ये बेक होंगे तो ये अपने साइज़ से बहुत बड़े हो जाते हैं, तो थोड़ी दूरी पे ही रखिएगा। तो इस बात का आपने ध्यान देना है। और यहाँ पर ये पिस्ता चिपकने का नाम ही नहीं ले रहा था, पता नहीं क्यों, लेकिन मैंने फिर भी अच्छे से सेट कर लिया था। तो इस प्लेट में टोटल छः कुकीज़ आ गई थी। और आपने एक ऐसी प्लेट का यूज़ करना है जो आपकी कढ़ाई या फिर कुकर के अंदर अच्छे से फिट हो सके। तो 10 मिनट हो चुके हैं, कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुकी है। तो कढ़ाई बहुत गर्म है तो आपने बहुत ही आराम से इस प्लेट को इसमें रख देना है। और इस बात का ध्यान रखिएगा कि जो प्लेट है वो कढ़ाई के साथ चिपकने वाली नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी दूराई पे होनी चाहिए। तो ढक्कन मैंने लगा लिया है और इसमें एयर निकलने वाला भी है। तो मैंने कागज़ को फोल्ड करके इसको बंद कर लिया है ताकि जो एयर है वो बाहर ना आए। अब हम इसको लो फ्लेम पे ऐसे ही बेक होने के लिए छोड़ देंगे। तो ऐसे कढ़ाई पे बनाने में इसे पूरे 20 मिनट लगे थे और आप देख सकते हैं ये कितने बढ़िया तरीके से पके भी हुए हैं और कितने बड़े हो गए हैं अपने साइज़ से। हो सकता है आपकी nankhatai थोड़ी सी बड़ी या छोटी हो तो टाइम थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, इसलिए तेरह मिनट तो आपको लगेंगे ही बिस्किट्स को बनाने के लिए। उसके बाद आप इसको बीच-बीच में चेक कर सकते हैं कि ये अच्छे से बेक हुए हैं या नहीं हुए हैं, क्योंकि हमने Butter पेपर का यूज़ किया है तो ये इजीली निकल जाएंगे। और फिर उसी प्लेट के ऊपर हम दूसरा बैच रखेंगे और इसको भी हम 20 मिनट के लिए ऐसे ही बेक होने के लिए छोड़ देंगे। अगर आप इन्हें ओवन में बना रहे हैं तो ओवन को 10 मिनट पहले 180 डिग्री में प्री हीट कर लें और ओवन फ्रेंडली ट्रे में आपने ऐसी Butter पेपर लगाना है और कुकीज़ को दुराई में रखना है और उसमें आपके 10 से 15 मिनट में ही आराम से बेक हो जाएंगे। तो ये देखिए हमारे सारे कुकीज़ बनके रेडी हो चुके हैं। बहुत ही बढ़िया इसमें लेयर्स आई हुई हैं। अगर आपके बिस्किट्स में ऐसे लेयर्स नहीं आई हुई हैं, इसका मतलब कि आपका बिस्किट अच्छे से बेक नहीं हुआ है और वो उतना ज़्यादा खस्ता भी नहीं होगा और टेस्टी भी नहीं होगा। तो ऐसे जब आपको क्रैक्स दिखें तो इसको ये मत समझिए कि ये बेकार हो गया, ये अच्छा साइन है कि बिस्किट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बने हैं। बिस्किट की बिल्कुल मार्केट वाली लुक आई है और खाने में बहुत टेस्टी है। आराम से आप इसको एक महीने तक, दो महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा एक एयर टाइट कंटेनर में ही रखना। और अगर आपको ये nankhatai की रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। साथ ही मुझे Istragram और Facebook में भी फॉलो करें, उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए happy cooking, bye bye, take care.